जय हिंद प्यारे बच्चों, welcome to bharatvarsh classes. कैसे हो आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। तो बच्चों, हमने कक्षा आठवीं की हिंदी पाठ्य पुस्तक में अध्याय तीन तक को किया था। अध्याय तीन मित्रता, उसके पहले दो और पाठ हैं, उन सभी को मैंने अच्छी प्रकार से करवा दिया था। तो आशा करता हूँ कि आप सभी ने उन पाठ को देखा होगा, पढ़ा होगा, उसके प्रश्न उत्तर किए होंगे। तो आज हम करेंगे पाठ चार। पाठ चार का नाम है पथ की पहचान। तो यह एक कविता है, बहुत ही उत्साहित कविता है, बहुत कुछ इससे सीखने को मिलती है। आप लोग पढ़ोगे। मैं यहाँ से प्रश्न उत्तर करवाता हूँ। तो पहला प्रश्न कहता है, पथ की पहचान कविता में कवि ने पथ पर चलने से पहले क्या करने को कहा है? तो आप लोग लिखोगे बच्चा कि पथ पर चलने से पहले हमें उसे अच्छी अच्छे से परख कर लेनी चाहिए। जीवन पथ पर बाधाएँ आती हैं तो हमें उनसे घबराना नहीं चाहिए, हमें हमेशा आगे बढ़ते रहना चाहिए। दूसरा प्रश्न कहता है, पाठ के अनुसार अनगिनत इस पथ पर क्या छोड़ गए हैं? तो इसके उत्तर में हम लोग लिखेंगे, इस कविता के आधार पर अनगिनत पदचिन्ह इस पथ पर छोड़कर गए हैं, जिनकी सहारा लेकर हम आगे बढ़ने का प्रयास करेंगे। तीसरा प्रश्न है कि पथ की पहचान किस प्रकार की जा सकती है? तो लिखेंगे इसमें, पथ की पहचान अपने बुद्धि और विवेक से की जा सकती है। वह हमें हमें वह राह अपनाना चाहिए जिस पथ से अनेक महान लोग गुजरे हैं, अनेक महापुरुष गुजरे हैं, ये लिख सकते हो। हमें उन महापुरुषों के मार्ग को अपनाना चाहिए जिन्होंने जी जान लगाकर अपने मुकाम को हासिल किया, अपने लक्ष्य को पाया। हमें उस मार्ग को अपनाना चाहिए। इसे आप लोग लिख लो। चौथा प्रश्न कहता है, यात्रा को सफल बनाने के लिए कवि ने क्या सुझाव दिया है? तो इसमें लिखेंगे हम लोग, कवि ने यह सुझाव दिया है कि हमें यह सोचकर अपना समय बर्बाद नहीं करना चाहिए कि कौन सा मार्ग बुरा है और कौन सा अच्छा। हमें उन पदचिन्हों का अनुसरण करना चाहिए जिससे हम अपने गंतव्य तक भली भांति पहुंच सके। ठीक है, ये आप लोग लिख लो। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। उससे पहले आप लोग नए हो तो subscribe जरूर करना। पांचवा प्रश्न है, कविता के आधार पर बताइए कि यात्रा में कौन सी चीज़ें अनिश्चित हैं, यानी कि वो आपके राह मार्ग में आएगी परंतु वह कुछ ही समय के लिए आएगी, उसके बाद वो नहीं आएगी। इसमें लिखेंगे कि यात्रा में आने वाली बाधाएं और कठिनाइयां अनिश्चित हैं। कठिनाइयां और बाधाएं तो हर मार्ग में होती है। हमें अपने कर्तव्य को श्रेष्ठ समझकर निरंतर आगे बढ़ते रहना चाहिए। ये हम लोग लिखेंगे प्रश्न संख्या पाँच में। छठा प्रश्न है, कवि ने स्वप्न पर मुक्त होने से मना क्यों किया है कि हमें स्वप्न के आश्रित नहीं होना चाहिए? तो लिखेंगे, कभी भी स्वप्न से कभी भी नहीं होगा, कवि ने कवि ने स्वप्न से मुक्त होने को कहा है, क्योंकि स्वप्न हमें सत्य के समान प्रतीत होते हैं और हम यथार्थ को नहीं पहचान पाते। इसलिए यह आवश्यक है कि हम अपने यथार्थ को पहचानें और उसे पाने का प्रयास करें। स्वप्न में लगे कि वो चीज़ हमें प्राप्त हो गई, लेकिन वास्तव में वो हमें नहीं मिलती। स्वप्न देखना है, स्वप्न में हमें नई नई कल्पनाएं मिलती है, लेकिन स्वप्न के भरोसे नहीं बैठना चाहिए। हमें अपने यथार्थ को पहचानना चाहिए और उसे भी पाने का प्रयास करना चाहिए। सातवां प्रश्न है, कवि ने पृथ्वी पर पांव टिकाए रखने की बात क्यों की है? तो इसमें लिखेंगे, इसी मार्ग पर बढ़ किसी मार्ग पर बढ़ने से पहले हम स्वर्ग का सपना देखने लगते हैं। हमारे आंखों में चमक आ जाती है और वह कल्प और हमारी कल्पना भरने के लिए हमारे पैरों में पंख लग जाते हैं। किंतु उसी समय राह का एक मामूली कांटा पांव में चुभ जाता है और खून की दो बूंदें बहने से हमारी सारी कल्पना दुनिया उसमें डूब जाती है। यह कांटे हमें शिक्षा देते हैं कि भले ही तुम आंखों में स्वर्ण के सजीले सपने देखो, परंतु अपने आधार को मत छोड़ो, अपना पांव पृथ्वी पर टिकाए रखो। ठीक है, तो ये हमें इस कविता से मिलता है। तो ये थे इसके एक प्रश्न उत्तर। आशा करता हूँ कि आप सभी ने नोट किया होगा। तो धन्यवाद आप सभी का बहुत बहुत। वीडियो पसंद आई तो लाइक से ज़रूर कीजिएगा। आप अपने परिवार भारतवर्ष classes को subscribe जरूर कीजिएगा। धन्यवाद बच्चों। नेक्स्ट वीडियो में हम सभी करेंगे अध्याय पाँच के प्रश्न उत्तर। Thank you.